हाई गाइज स्वागत आप लोगा मेरे चाने पे मैंना में जानेट है अगर आप लॉट के आ रहे हो थैंक्यू आपके लाइच सब्सक्रिप्शन के लिए आपके डूनेशन के लिए आपके फुल-उन सपोर्ट के लिए अगर आप पहली बार आ रहे हो सब्सक्रिप्शराइब से टाहँ दीजिए को देखते हैं आज आप लोगा के लिए क्या मैसेजस हैं जा इस में आज बॉक्स से सारे अब मैसेज इसनिकालना चाहती है कि अ आप है क्या में सब्सक्वाब मैसेजिग और तेında पहले हम सारे नाम और नमबर्स देख लेंगे ठीक है और अनिमल स्पिरिट देख लेंगे वियाब फ्लमिंगो एक बर्ड है थीक है वियाब अमेथ वियाब शिर्पा वियाब 1025 अंजल नंबर वी हैब 814 यहां पर कोई है जो 814 नमबर देखर हूं, इंजल नमबर, that's a twin number by the way, coordination number है, we have 008, we have Bhanu, we have Xenia, flower, we have Juhi flower, we have cobra, snake spirit here, that's kundalini, represents snakes, backstabbing ko bhi represent, transformation ko bhi represent, shedding of old skin, ego ko lose करके, real authentic self में आने के बार में भी बात करता है, नए energy ko embody करने के बार में बात करता है, ठीक है, we have Monica, we have 4307, we have 744, we have Azhar, we have Santosh, we have 817, we have angel number 28, we have 2025, angel number 2025, we have Raju, we have Prativa, we have Mother Gaia, तो आप एर्थ साइन हो सकते हो या Mother Gaia के साथ आपका special connection है, आपको healing receive होता है, Mother Gaia से, इतनी थे, नाम और नमबर, now let's just get into the messages, we have change your toothpaste, यहाँ पर किसी को कहा जा रहा है कि अपना toothpaste change करो, ठीक है, प्रॉबली आपको toothpaste expired हो गया या फिर आपके गम्स के लिए ये इनाफ नहीं है, आपको sensitivity हो रही है इस वक्त, गम ब्लीडिंग, आपको प्रिस्क्राइब तूथ पेस्स की जरुवत पड़ सकती है, बैट माउथ प्रैथ आम हीरें, कोई है यहां पर जो जबर्दस तरीके से अपने situation में बहुत confused हो गया थे ठीक है ना उन्हें समझ में नहीं आ रहा था किस direction में जाना है तो उन्हें जो उस वक्त सही लगा उन्हें वह किया पर देन अभी भी उन्हें ऐसा लग रहा है कि चीजें क्लियर नहीं हुआ है, जै तो यह परसे आपसे डरते भी है, I feel इस परसे ने बहुत जलबाजी में एक आपको जज कर लिया है और तरीके से आपको जज नहीं किया है, there are parts of you जो उन्हें उस वक्त ठीक से clearly देखा नहीं था, कुछ समझा नहीं था, it's more like अगर आप इतने गलत हो तो आप इतने सही कैसे हो गया, right, it's like जलबाजी में या, you know, वो clear वाली जो एक restless वाली जो energy होती है उसके होने के वज़े से आपके person ठीक से आपको देख नहीं पाए, आपको परक नहीं पाए, ठीक है, and they are recognizing कि वो कहीं नहीं आपसे डरते भी है, especially अगर आप light worker हो, और इस person के vibration आपसे अगर कम थी तो, of course, आपके light zone के, you know, toxic side को परिशानी तो होती हो, right, we have the color blue, आपके person का favorite color हो सकते है, we have birthday cake, तो यहाँ पर रिसी का birthday आ रहा है, यह सा, birthday cake को लेकर कि शायद कोई लफ़रा हुआ था, something about birthday cake, we have empowered, yeah, I feel कि आप बहुत empowered हो, you have always been very powerful, it's just that कि आप अपने खुद के strength को नहीं समझ रहे थे, ठीक है, और जिस पल, ठीक है, आपको समझ में आ गया कि आप कौन हो, और आप actually क्या strength hold करते हो, अपने आपने situation में everything kind of changed, ठीक है, we have stealing, cheating, lies, toll are unbelievable, I feel कि आपके person, आप जिसके बारे में सोचते हो, इस reading पे आए थे, आपके person को यहां पर आपको लेकर के बहुत जूट बाते बोली गई है, probably किसी ने आपके बारे में कहा होगा कि आप आप चीटर होई, आपको कोई ex हो सकते है, ex friend हो सकते है, जिसने आपके person के कान को भड़ा है, ठीक है, it's like बहुत सारे जूट आपको लेकर के बना-बना कर के कहा गया, it's like वो करते थे पर उनोंने कहा कि आप में किया हुआ है, ठीक है, and your person kind of got confused, क्यूंकि आपके खिलाब बात करने वाले कोई पढ़ाय नहीं, आपके बहुत क्लोस लोग थे, एक होता है ना, कि यार, कोई अपनों के बार में ऐसे क्यों कहेगा, अगर ये लोग कह रहे है, you know, it's coming from family friends, close family friends, तो जरूर इसमें कुछ तो सच्चा ही होग so it kind of confused, अपके person के judgment को यहाँ पर थोड़ा सा clouded हो गया, ठीक है, and I feel कि कही नहीं आपका person अपने intuition की बात भी नहीं सुन रहे थे, there was confusion, अपने अंतरात्मा की आवास को सुनने में, और दिमाग की ego and toxic side में उन्होंने यहाँ पर थोड़ा सा confusion हुआ है, यहाँ पर, वो, उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि कौन सा सही है और कौन सा गलत, ठीक है, और जल बाजी में उन्होंने कुछ decisions लिया है, जिसका अफसोस उन्हें जबरदस्त हो रहा है, ठीक है, we have pay attention to animals, signs and changes take place around you, तो आपके आस-पास बहुत सी चीजे चीजे चीज हो ग तो आपको पता है कि आपके आस-पास कार्मेक्स है या फिरिया स्पैल वग कर सकते हैं या इन्होंने कंसिस्टिंटी आप पर साइकिक अटाइक्स थो किया, इनकी नजरे अच्छी नहीं है, they don't have good will in their heart for you, ठीक है, इनकी नियत अपकी तरफ सही नहीं है, तो बार बार करके अपने आपको ऐसे टॉक्सिक सिचेशन में मत डाला करो, जहां पर आप जख्मी हो सकते हो, ठीक है ना, एक गल्ती एक लाइफ टाइम के लिए काफी होना चेले, ठीक है, एक ही बार में सबग सीख लिया करो, और बार करके अपने आपको उन प्रोब्लमाटिक सिचेशन में मत डाला करो, ठीक है, we have, you try to, they try to steal your gift, but their body is not strong enough to hold them, they will lose their mind, exactly, they say, I feel कि यह लोग जो आपके बार में बखवास कर रहे थे, actually इन्हें आपके spiritual gifts चाहिए, ठीक है, वो कहते रहे कि आप जूते हो, आपने चीट करा है, आप अच्छी इंसान नहीं हो, और आप में जो divine qualities है, वो आपके person को जटाने की कोशिश करते हैं, कि उनमें वो divine qualities है, ठीक है, और कहीं न कहीं, वो आपके energies को भी खीच रहे थे, energy vampires हो सकते हैं, वो आपके energies को खीच के, वो show करने की कोशिश करे थे, कि वो gifted है आप में, ठीक है न, बट हुआ यहाँ पर यह है, कि आपके energy को कीचने के बाद, उनका दिम्माग अब almost खराब हो चुका है, because your energy is very pure, और उनका system इतना upgraded नहीं है, ठीक है, इतना cleansed नहीं है, कि वो आपके energy को अपने धीतर धारन कर सके, these people are going to lose their mind, ठीक है, consistently किसी ने, आपके उपर spell work करके, ठीक है, आपके intuition के साथ, छेर खानी करनी कोशिश किया है, आपके channeling के साथ, you know, message channeling के साथ, यहाँ पर कुछ करबर करने की कोशिश किया है, ठीक है, ठीक है, इस people are going to lose their mind, okay, let's get into the next message, we have karmic sister, so यह कोई karmic sister है, आपका, यहाँ, यहाँ, आपका karmic sister है, जिसने आपके person के कान भरे है, but then still यह सवाल आता है, right, कि आपका person ने इस पर यकीन कैसे कल दिया, we have karmic wants to fight divine master and divine feminine, so यह आपका karmic sister है, इन से expect कर सकते हूँ, कि वो एक और बार, आपड़ अपर अटाक करेंगे, या फिर वो अटाक कर चुके है, and अब उनका दिमाग खराब हो रहा है, because magic backfire कर चुका है, okay, dated the same zodiac sign and got confused, okay, so this tells me कि आपका person ने आपके उपर जिस भी दूसरी energy के तरफ गाए, it's like यहां पर इतना ज्यादा confusion फैल गया था ना, कि आपका person इस confusion से दूर जाने के लिए, वो किसी और रास्ते कुनोंने अपना है, and the next person कुनोंने date के, was the same zodiac sign as yours, okay, similar energies थी आप रो की, यह कोई fake twin flame, या soulmate हो सकता है, जिसने, you know, आपकी जगा लेने की कोशिश की है, ठीक है, and इससे आपके person को और जादा confusion हो गया, listen, एके इंसान को confusion तो होगा है, अगर वो अपने आप में clear नहीं है, अगर उसकी divinity सही नहीं है, वो toxicity प्रैक्टिस करते है, उनका connection अपने साथ, divine के साथ, अगर सही नहीं है, तो of course, यह confusion होंगे, और उसे clear कनने भी बहुत लंबा समय लग जाता है, right, तो यह person might be dealing with a fake twin flame, जिसे उन्होंने आपके उपर चुना, we have, you need guidance, yeah, I feel आप a person को guide करने की कोशिश कर चुके हो, but उन्हें आपकी बात नहीं सुनी, ठीक है, we have abusive religious woman, तो यह जो karmic feminine है, ठीक है, यह karmic sister है, आपका karmic sister होई है, उनका karmic sister, I feel this is more like your karmic sister, ठीक है, यह religious है, और toxic ईश्वर का नाम गलत तरीके से use करते हैं, बहुत जूड बोलते हैं, यह ईश्वर का नाम लेकर के, खुद भी abuse को endure करते हैं, ठीक है, और दूसरे feminines के लिए भी यह abuse का कारण बढ़ते हैं, यह अधिरली यह masculine को यह दूसरे feminines को इनकारेज करते हैं, कि वह ए दूसरे को abuse करें, ए दूसरे को suppress करें, इसकी जो प्रैक्टिस है यह फैमिनन को शक्ती को suppress करता है, and masculine के अंदर से इंसानियत को खतम कर देता हैं, obviously अगर आप किसी को hurt करें, जाई सी बात है, आपके भीतर की इंसानियत करूना भी खतम हो जाएगी, आपसे सामने वाली को चोटने ही करें, आप अपने भीतर की करूना को भी मार डाले हैं, so this is somebody जो इनकरेज करता है लोगों को टॉक्सिटी प्रैक्टिस करने के लिए, feminine को कहते हैं कि बढ़दास्ट करो, and masculine को कहते हैं कि उन पर हात उठाओ या उन्हें उन्हें प्रेस करो, उन्हें टॉचर करो, we have I didn't see myself deserving, yeah of course, आपका person अपने आपको deserving कैसे feel करेंगे, अगर वो toxic masculinity प्रैक्टिस करते हैं, या toxic femininity को हवा देते हैं तो, अगर वो anti-human काम करते हैं, और उनके अंदर धीरे-धीरे करके, इंसानियत खतम हो रही है, उनकी मासूमियत खतम हो रही है, उनका करूना खतम होड़ा तो, जाहे इसी बात है न, ऐसे में एक divine person like you उनके सामने आएगा, तो जाहे इसी बात है उनकी भीतर की जो सारी toxicity है, उसमें तो खलबली मचेगी न, कि आप तो इन सारी toxicity को हवा नहीं दोगो, आप तो इन्हें बरदाश नहीं करोगे इन behaviors को, you will not second it, तो obviously आपके life के आगे, उनका अंधेरा ता छोटा पर ही जाएगा न, my father told me to leave you, yeah, so यहाँ पर toxic masculine भी है, कार्मेक sister के साथ कार्मेक father भी है, जिन्होंने आपके person को advice कि आपको छोड़ दे, क्योंकि प्रबड़ी वह आपको control नहीं कर सकते थे, we have connect with me, crazy it might be, but connect with me, I feel like a person इस वको बहुत miss कर रहे है, ठीक है, धीरे धीरे उन्हें अपनी गल्तियों का एहसास हुए जा रहे है, and they are realizing की, कैसे वह, you know, they have always been so toxic throughout, about, and कहां कहां पर, वह खुदी अपने और इस connection के against, उन्हें function किया है, and, अब जब उन्हें अपने false twin, को experience करने के बाद, इन लोग की reality देखने बाद, इस karmic feminine की reality देखने के बाद, they are like, मैंने सही person को lose कर तिया, इन टॉक्सिक लोग की बीच में बने रहने के लिए, see the happy awakening, your person meant to an awakening, a solid awakening, I am hearing, कि आपके person बहुत prideful थे, उन्हें बहुत arrogance और घमन था, and, इन लोगों के साथ deal करते वक्त, उन्हें बड़े घमन से आपको, अपने life से धक्का मारके, आपको अपने life से बहार निकाला, और उन लोगो चुना, आपको छोटा मैसूस करवाया, आपको फील करवाया होगा, कि आप उनके प्यार के लाएक नहीं हो, and, you know, वो खुद अपने आपने आपमे deserving feel नहीं कर रहे थे, अपने toxic behaviors को, वो आपको बुरा feel कर आ रहे थे, right, नीचा feel कर आ रहे थे, but, अब उनकी जो ये arrogance थी, उनका ये जो pride था, कि ना कुचा करके उन्होंने ये जो decision दिया था, या आपको उपर उसारे toxicity उन्होंने इंफ्लिक्ट किया था, they are like, उनके सारे इस arrogance को smash कर दे रहे, divine, like, they are getting dragged, उनके arrogance की, ऐसी की टाइसी होए जारी है, very good, या पर परसुन को humble कर देगा, ये तुरा experience होए रहे, आपको उसे इस वक्त, presently हम होए उनके, उनका जो pride है, वो ब्रेक्डाउम हो रहे है, yup, they are working on their models, it's like questioning, उनके इंसानियत के उपर, उनकी नियत के उपर, what kind of rubbish have you been doing, ठीक है, part of their experience, कर क्या रहे थे रात्म, what the hell have you been doing all this time, it's like कहीं बार आपके परसुन को ना अंदर ही अंदर ले, मन ही मन उन्हें, feel होता था कि मुझे ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, but still आपका परसे, वो सारी चीजे कर रहे थे, अपने अपने खुद के खिलाब जाकर के वो ये सारी चीज कर रहे थे, अपने अंतर आत्मा के आवाज के खिलाब जाकर के कर रहे थे, ये कार्मिक फादर और ये कार्मिक सिस्टर उन्हें इस चीज के लिए और जादा खुश कर रहे थे, encourage कर रहे थे, कि नहीं कर, allowed है तुझे, allowed है, allowed है तुझे, allowed है तुझे, allowed है ऐसे kind of stuff, या, इससे आपके परसें के मन की शान्ती भंग होगी है, कि इस वक्त अगर आपके परसें के कुछ अगर वो मांग रहे, अगर वो प्राथना कर रहे किसी चीज के लिए, वो है अपने मन की शान्ती, कि प्लीज मेरी गिमी पीस, और दिन आपके परसें को मिल नहीं रहे, बिकॉज, वो वननेस में नहीं आपारे, उनका थर्ड आएक राम चाक्रा इस अप्सुरूटली शाट, इस अस्ट्रगल उने फाइट करना होगा अपने अपने चाक्रास को ओपन करने के लिए, इन्टर्नल फाइट चल रहे है आपके परसें के भीतर, आपके परसें के लिए यहाँ पर अडवाइस ही है, आपके परसें के लिए यहाँ पर अडवाइस ही है, कि अपनी क्रियेटिव साइट को जितना इस वक्त फैक्टिस में लाइंगे उतना अच्छा है, जैसे कि पर एक्जामपल, पेंटिंग पर में मेडिटेशन, मैं आदा गंटा बैट के पेंटिंग कर लोगे ना, तो तक कलर मिक्सिंग होता है ना, अपने दर्थ या पेंफुल मेमोरी से बाहर निकल के, अपने हीलिंग को एक्टिवेट करना उस दर्थ के पार देखने में हेल्प करता है, कुछ बनाते होंगे, एनिटिंग, एनिटिंग, जो उन्हें अच्छा लगता है करना, अम हेरें कि यहां पर कोई है जो बहुत लंबे समय से अपने टी-शिट्स को कलर करने की कोशिश करे हो, चाहते हो, प्रिंटिंग करना चाहते हो ले घर पे ही, कलर्स के साथ पेंट से उसको डिजाइन करना चाहते हो, then do it, that's part of your creativity, ठीक है, number three, number five, यहां number one बहुत important है, number three भी है यहां पर, तो बार number three अपने निकल क्या है, so number three the trinity is very important, आपका person literally यहां पर अपने आपको align करने के लिए struggle करे है and there is a lot of comparison, आपका person आपको दूसरों के साथ compare करते है, plus आपको अपने साथ compare करते है, आपको अपने बेहन के साथ compare करते है, आपको अपने बेहन के साथ compare करते है, आपको अपने फादर के साथ compare करते है, there is a lot of comparison, just to understand कि, कौन सही है, कौन गलत है, क्या disbalance है, किसकी बात सही है, किसकी बात गलत है, कौनसा अडवाइस सही है, कौनसा नहीं है like there is a lot of going inside of your person's head यह आपका पॉसन स्पिरिचुल पात पे चलने में उन्हें बहुत दिक्कत हो रही है it's like past में जब वहाँ आसानी से वो स्पिरिचुल पात ले सकते थे and उन्होंने लिया नहीं और अब चीज़े बहुत troublesome होगे plus उनके आसपास के लोग भी उन्हें पीछे के तरफ घसीट रहे उन्हें इस पिरिचुल पात पे चलना नहीं, आपके person को भी वह आपने साथ पीछे घसीट रहे आपके person के और इन लोग की बीच में spiritual वार्ड चीड़ गई है इस रहे आपका person लिटरली अपनी soul को बचाने के लिए यहां पर struggle कर रहे हैं आपका person यहां पर अगर ट्राविल करना चाहते थे वह डिले हो चुका है अगर वह कोई आपके person को इस वकना हर्मिट मोट पर जाने की बहुत ज़रुवत है ठीक है ना आपका person यहां पर अपके person अकेले में आपको हील करने की पोशिश्ष कर रहे हैं क A उन्हें शांती से जगह बैठने नहीं दे रहे आपका परसें जितना यहां पर ख्रेव कर रहे ना कि मुझे शांती दी तो प्लीज लीज मी अलोग मुझे अकेले में कुछ वक्त अपने साथ बिताना है I need to clear my mind मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा I have to sit with myself पर यह जो लोग है यह पास लाइफ से उठकर के आए हुए उनके कारमेक्स यह उन्हें बैठनी नहीं दे रहे might be even a romantic partner जो constantly उन्हें message phone किये जा रहे they are blasting their phone and कोई भी उसे उन्हें बैठनी नहीं दे रहे शांती से एक जगह बैठनी नहीं दे रहे and healing has become a struggle for your person right now it's like two minutes वह आँखे बन करके rest भी नहीं ले पारे दे कांट sleep constant constant attacks हो रहे आपका person के उपर से कहीं न कहीं उनका protection भी हट चुका है इस रहे को पूरी तरीके से अपने आपको surrender भी नहीं कर पारे there is a part of that क्योंकि आपके person में इतना pride or arrogance है वह पूरी तरीके से अपने आपको divine के आगे surrender भी नहीं कर पारे इस रहे को help तो चाहते है पर उनका pride उन्हें रोग देता है कि I don't know, मुझे नहीं पता मुझे करना चाहिए भी नहीं करना चाहिए पर देन वह शांदी से ही तो बैट नहीं पा रहे है it's like harassing, happily exactly, that's a confirmation यह लोग आपके person को भाट तंकर रहे है, भाट तंकर रहे है, भाट तंकर रहे है it's crazy आपके person is work constantly अगर आपको नहीं पता था they're saying कि आपके person किसी healer reader के पास जा सकते है but उन्हें यह भी नहीं पता कि उन्हें contact करें उन्हें उन्हें contact करना भी चाहिए कि नहीं because they might land up taking reading को किसी karmic reader के पास से like fake reader से भी उनका reading ले सकते it's like उन्हें समझ में आ जाएगा कि यह person fake है क्योंकि उनका मन, अंतरमन जो कह रहे है उनका inner voice जो कह रहे है और यह reader जो कह रही है वो तो अलग-अलग बाते होगी ठीक है, constantly आपके person को एक pull feel हो रहा है कि वो अपने spirituality को embrace करें यह toxic belief system से बाहर निकले सारे manipulation से, conditioning से बाहर निकले बट उनके आसपास के लोग, क्योंकि उनका vibration इस वक्त लोग है वो toxic लोगों को भी अपने तरफ अट्रैक्ट करें रीडर्स भी जिन रीडर को अगर उन्होंने अल्रडी रीडिंग दिया है या फिर रीडिंग लेने वाले है that person is going to land up being a toxic reader जो आपके person के डर को और हवा दे देंगे और भी उसको गलत डिरेक्शन में डाल देंगे आपका person दूसरे ethnicity से है different religion है आप लोग का different race है आप लोग का different race है आप लोग का your look different also I'm hearing it's like the skin color different है आप लोग का वोग शायद किसी और country से होंगे किसी और culture से होंगे I'm hearing उनका इनवस होना कह रहे है कि अत्मन की शानती दूनने के लिए तू आगे बार बिटा तू आगे बार ठीक है but then there is उनका हिस्सा यह भी है कि अभी तक वो you know third dimension के materialistic चीजों से भी पूरी तरह किसे detached होने के लिए भी वो detached नहीं हो पारे it's like कि मुझे और कुछ नहीं चाहिए ना पैसा ना धरना कुछ but but then वो breaking जो ego breaking होता है वो भी completely नहीं हो पारे it's more like a pride thing with that pride thing you might first it might be a Leo I'm hearing Leo, Cancer, Taurus, Capricorn, Gemini, Aquarius okay those were the signs to intuitively let's get a closing message one closing message one closing message please one closing message yeah going with the flow इसमता पर परस्ट को going with the flow सीखना होगा बहना सीखना है बिना कंट्रोल के आपके परस्ट को control issues है just when I said control issues वो रह रहके ना अपने आपको और अपने आसपास के चीजों को control करने की कोशिश करते है उनकी upbringing ही ऐसी वी यह चीजों को control करना it's a it's a conditioning it's a top trait उन्होंने सीखा है अपने टॉक्सिक surrounding से control करना and kind of आपका परस्ट थोड़ा सा ऐसा भी है यह तरहा लीजी भी है number nine is there person is पर अप्छे थासे तरीके से घसीडे जा रहे तेरा childhood womb links आपके person के जिसके वजे से उनका abundance इस बंद पड़ा हुआ है, ठीक है, they are not getting anything number nine, number five, number nine दो बारा है, ठीक है, we have the number three again, तीसरी बारा है, number three is big for you guys, ठीक है, अकेले में बैठे बैठे रो रहे है, it's exhausting, number nine again, number nine, number three, यह अपका birth number, life path number हो सकता है, 9th is month of September, ठीक है, but then source is still there, which is, that tells me, कि यह divine intervention है, ठीक है, it's like, learning the hard way, आपके परसन का इस वक शनी महादाशा चल रहा होगा लगी, satin effect, you know, सारे शन्तिया and all that stuff, okay guys, आप लोग अपना धिहान रखे, मैं मिलत आप लोग उस अपना अगले वीडियो पे, ठीक है,